Good evening friends, welcome to my YouTube channel English Notes. Today I am going to tell you, explain you about the write a letter to your friend who is undergoing a treatment in the hospital. आपके फ्रेंड्स को कोई इंजरी हो गई है, चोट लग गई है, उस उस इंजरी के लिए आप उसको सांत्वना देना चाहते हैं तो उसको आप एक लेटर लिख के आप बाहर हैं, ठीक है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप लेटर किस तरह से लिख सकते हैं, तो you must see this. यहाँ पर उसका एड्रेस डालेंगे। ये भी इनफॉर्मल लेटर है, केवल आप इंफॉर्मेशन दे रहे हैं, ले रहे हैं। तो इसमें house number, Model Town, New Delhi, sixteen March ये दिया हुआ है। यहाँ पे डेट आप डालेंगे, डेट के बाद सीधा लिखेंगे dear friend, I thank the almighty for your successful operation. मैं ईश्वर का धन्यवाद करता हूँ कि आपका जो ऑपरेशन है वो सक्सेसफुल हुआ है। I came to know about it very late, मुझे बहुत लेट इसका पता चला है। Else I would have come to meet you, नहीं तो मैं तुम्हें मिलने अब ज़रूरी आता। तो यहाँ पर वो खेद भी जता रहे हैं, खेद बता रहे हैं कि भैया मैं नहीं पहुँच पाया हूँ टाइम से, मुझे पहले से पता होता तो मैं आपसे मिलने आ जाता। तो I am very sorry that at this young age you had to undergo so much of pain and sufferings. तो मुझे ये खेद है इस बात का कि इतनी छोटी सी उम्र में ही आपको इतने सारे, इतने बड़े दुखों से पाला पड़ा है या इतने बड़े दुख झेलने आपको पड़ रहे हैं। Remember when we were in class six, याद रखो जब मैं क्लास सिक्स में, हम क्लास सिक्स में थे। You had once fainted in the class, तुम एक बार जो है क्लास में मूर्छित हो गए थे। But nobody took it seriously then, लेकिन किसी ने भी इसे सीरियसली नहीं लिया था। Rohit don't lose heart, Rohit उसके फ्रेंड्स का जो नाम है वो है, तो रोहित मतलब निराश मत हो। You will soon be back to your school and life will once again be back, मतलब तुम अपने स्कूल में वापस जल्दी ही आओगे और जीवन दोबारा से शुरू होगा, ठीक है, टू नॉर्मल, नॉर्मल लाइफ में आ जाएगा। तो do remember all the mischief that I made in the Sanskrit period, वो तो सब तुम्हें बातें याद होंगी कि संस्कृत पीरियड में हम किस तरह से मिसचीफ करते थे, शरारतें करते थे। I am sure that will make you cheerful, और मुझे विश्वास है कि ये सब चीज़ें याद करके तुम बिल्कुल खुश हो जाओगे। Get well soon, your sincerely. आगे आप अपना नाम लिख सकते हो कि आपका क्या नाम है, यहाँ पे गगन की जगह कुछ और भी लिख सकते हो फ्रेंड्स। तो इतनी सी छोटी सी बात में यानी कि छोटी सी वीडियो में मैंने आपको बता दिया कि किस तरह से हम इनफॉर्मल लेटर लिख सकते हैं जब आपको किसी को सांत्वना देना हो, सांत्वना वाला लेटर लिख सकते हैं। तो friends thank you very much and I request you कि आप जो है चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। I hope that you will like this video very much. Thank you very much.